नमस्कार मित्रों, मैं सुमित सिंह और आप सभी लोगों का ई डब्ल्यू एस में अपना स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे, मस्त होंगे और उम्मीद करता हूं कि आपकी जो तैयारी होगी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। तो आज हम उन विषय पर चर्चा करने वाले हैं जो क्लास दस के क्लास दस के हिंदी यानी प्रथम पेपर जो 22 फरवरी को हिंदी होने वाला है और उसमें जो चार नंबर का यानी उसमें जो चार नंबर का मैं केयरली कर दिया केयर केयर चार नंबर का जो आपका पत्र लेखन पूछता है, उस पत्र लेखन पे मैं चर्चा करने वाला हूँ। हमें इस वीडियो में आपको पत्र लेखन मोस्ट चार पत्र लेखन भी दिखा बताऊंगा, उसके साथ साथ उसका उसे कैसे लिखना है आपको पेपर में उसे भी मैं आपको समझाने वाला हूँ। ठीक है, तो बिना वीडियो स्किप किए हुए आप लोग हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ बने रहिएगा ताकि आपको पूरा अच्छे से नॉलेज मिल सके। मैं इसी वीडियो में आपको चारों मोस्ट वेरी इंपॉर्टेंट जो पत्र लेखन है उसे भी बताने वाला हूँ। उसके साथ साथ इसे कैसे हम लिख लिखेंगे अपने पेपर में पेपर में उसे भी मैं समझाने वाला हूँ। ठीक है, तो ऐसे लिखो फुल मार्क्स फिक्स मिले, यानी जैसे मैं लिख रहा हूँ आपको लिखा हुआ दिखाऊंगा सेम वैसे ही आप अगर आप पेपर में अपने लेकर चलते हैं बाईस फरवरी को तो आपको भी कंप्लीट नंबर मिलेगा। ठीक, तो बिना समय लिए हुए हम पहले अपना पत्र पे चर्चा करते हैं। तो हमारा पहला जो काफ़ी मोस्ट वेरी इंपॉर्टेंट पत्र लेखन है, शुल्क मुक्ति यानी शुल्क मुक्ति हेतु अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य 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 को पत्र लिखिए। यानी शुल्क मुक्ति हेतु अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है। तो आप भी इसको वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट कर लीजिएगा आप एग्जाम वर्ष दो हज़ार चौबीस के लिए। और दूसरा जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है अपने क्षेत्र में अपने क्षेत्र में व्याप्त गंदगी के कारण, व्याप्त यानी ज़्यादा गंदगी के कारण उत्पन्न उत्पन्न डेंगू एवं एवं मलेरिया, उत्पन्न डेंगू एवं मलेरिया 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 जैसी भयंकर बीमारियों की जानकारी जानकारी किसी दैनिक पत्र पत्र संपादक को पत्र संपादक को संपादक को देते हुए पत्र लिखिए। यानी कि बहुत सारे जगहों पे देखा जाता है कि ज़्यादातर जो कूड़ादान की वजह से जो कूड़े के सामान घर के जो आ, अनुपयोगी जो चीज़ है, जो हम रोड पे चारों तरफ गंदगी फैलाए रहते हैं, जिसकी वजह से अनेकों प्रकार की बीमारियाँ होती है, उस चीज़ के प्रावधान को को कैसे हम उससे निपटेंगे, इसके लिए किसी भी अखबार कर्ता के, चाहे वो दैनिक समाचार हो, चाहे अमर उजाला हो, चाहे जिस जिसमें आपको रुचि लगे उसमें संपादक के द्वारा आप उसमें इसको चीज़ को अंकित करा सकते हैं। तो ये भी आपके एग्जाम पेपर के लिए काफ़ी मोस्ट है। और उसके बाद से मैं आपको तीसरा बताने वाला हूँ, बिजली समस्या के निराकरण हेतु अपने ज़िले के ज़िले के बिजली विभाग, यानी अपने ज़िले के बिजली विभाग विभाग को शिकायत पत्र लिखिए। ये भी आपके एग्जाम पेपर के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और जो हमारा चौथा है, चौथा है क्या है, तो वो है औपचारिक पत्र लिखिए। यानी औपचारिक पत्र का मतलब सडनली अगर आपकी तबीयत डिस्टर्ब हो जाती है तो उसके वजह से आपको छुट्टी लेना पड़ता है, तो आप अपने प्रधानाचार्य को औपचारिक पत्र लिख सकते हैं, चाहे चाहे किसी भी चीज़ पे लिख सकते हैं। ये नहीं कि आप ओनली विद्यालय में ही इसका उपयोग कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। औपचारिक पत्र हर दफ्तर के लिए उपयोग होता है, ठीक। तो ये चार मैं आपको बता दिया पत्र लेखन, ठीक है। अब इसमें से मैं पहला जो पत्र लेखन है कि शुल्क मुक्ति हेतु अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को, विद्यालय के प्रधानाचार्य को, विद्यालय के प्रधानाचार्य को, प्रधानाचार्य को को एक प्रार्थना, एक प्रार्थना पत्र लिखिए, ठीक है। तो दोस्तों चलिए बिना समय लिए हुए हम इस, इस पहले, पहले पत्र लेखन को समझते हैं और कैसे लिखा जाएगा, तो इस पे ध्यान देते हैं, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पे लिख, लिख रखा है, आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ कि पहला वन नंबर, वन नंबर है हमारा, शुल्क मुक्ति हेतु अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को एक, एक प्रार्थना पत्र लिखिए। तो सबसे पहले देखिए हमें कैसे चलना है। तो जैसे मैं आपको <clears throat> जो आपके पेपर में पूछता है उस यानी ये पूछता है तो आपको इसे लिख के एक लाइन छोड़ देना है। छोड़ने के बाद सेवा में लिखना है और सेवा के नीचे लिखना है श्रीमान प्रधानाचार्य जी, प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य जी। आप जिस कॉलेज से आप रिलेटेड लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ जी हाँ है Ramdhari Dwivedi inter, inter college Sallapur Bhatni Deoria Uttar Pradesh, ठीक है। तो मैं रामधारी द्विवेदी इंटरमीडिएट कॉलेज के प्रधानाचार्य के पास इस पत्र के माध्यम से उनके पास <clears throat> शुल्क की जो छूट है उस पर चर्चा करने वाला हूँ, ठीक। तो अब इतना लिखने के बाद से आपको क्या लिखना है, तो विषय, तो विषय में आपको वही चीज़ बताना है कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो विषय में आपको शुल्क, शुल्क की छूट चाहिए, फीस में मुक्ति होना चाहिए, तो विषय में उसी चीज़ को आपको दर्शाना है, शुल्क मुक्ति हेतु प्रार्थना पत्र, ठीक है।
उसके बाद से एक लाइन छोड़ के फिर आपको लिखना है मान्यवर महोदय, ठीक, मान्यवर महोदय जी लिख सकते हैं, महोदय लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक जब आ जाएंगे आप तो लिखना है सविनय निवेदन है कि, यानी सविनय मतलब तहे दिल से निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय का कक्षा दस का, यानी मैं आपके विद्यालय यानी उनके ही विद्यालय का कक्षा दस का क्या हूँ, विद्यार्थी हूँ। मेरे पिताजी अपने छोटे से व्यवसाय द्वारा, यानी मेरे पिताजी हैं, जो पिताजी की बात चली है तो पिताजी छोटा सा व्यवसाय का छोटा मोटा जो व्यवसाय जिसमें परिवार का पालन पोषण हो सके उस टाइप का व्यवसाय करते हैं, तो ठीक है ना। व्यवसाय द्वारा बड़ी कठिनाई से परिवार का पालन पोषण करते हैं। तो बात वही है कि सबकी सही बात है कि ये नहीं है कि सारे लोग इस धरती पे लखपति हैं, करोड़पति हैं, हज़ारपति हैं, तो ऐसा भी नहीं है बाबू। आज की डेट में जो माता पिता हैं वो बहुत बच्चों के माता पिता बहुत बच्चे गरीब हैं। तो तथाकथित इस विषय को ध्यान में रखते हुए हमें एक दूसरे का मदद करना चाहिए। जीवन टाइम अगर हम हर चीज़ से परिपूर्ण हैं तो एक दूसरे का मदद अनिवार्य है लाइफ टाइम में करना, ठीक है। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि आपको भी अगर आप धन आप परिवार से सब परिपूर्ण हैं तो आप अपने मित्र को, आपके रिलेटिव जो हैं, अगर वो थोड़ा सा भी वीक हैं तो उनकी, उनको उठाने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो पालन पोषण करते हैं। आगे लिखना है आपको, इतनी महंगाई के कारण काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना, यानी जो आज की डेट जो महंगाई है उस चीज़ को सभी को मद्देनज़र रखते हुए लिखा गया है कि महंगाई को कठिनाई, कठिनाई को समान, कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। घर का सब खर्च, मैं थोड़ा फ़ोन को पास करता हूँ, घर का सब खर्च पिताजी ही उठाते हैं, उठाते हैं। मेरे भाई, मेरे भाई, भाई बहन, यानी मेरे भाई बहन, ठीक, विभिन्न स्कूलों में पढ़ रहे हैं, यानी मेरे अलावा जो मेरे भाई बहन हैं वो कहाँ कहाँ पढ़ रहे हैं, तो विभिन्न अन्य स्कूलों में पढ़ रहे हैं, तो उनका भी खर्चा एक प्लस है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए अगर प्रधानाचार्य जी अगर आपको अच्छा लगता है तो आप जो राज्य देश में गरीब बच्चे हैं उनको थोड़ा-थोड़ा सा मदद करेंगे तो आदमी, हर आदमी एजुकेटेड हो सकता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम। उसके बाद लिखना है आपको, उसमें बहुत ज़्यादा खर्च लगता है।
मैं अपनी कक्षा का परिश्रमी छात्र हूँ और प्रायः प्रथम स्थान, प्रायः प्रथम स्थान प्राप्त किया हूँ। यानी कि आगे आपको बताना है कि मैं अपनी कक्षा का परिश्रम परिश्रम यानी मेहनती छात्र हूँ और मैं हमेशा जो भी जो भी पेपर हुआ है उस पेपर में प्रथम स्थान आता हूँ। तो इस चीज़ को और नज़र में रखते हुए आप प्रधानाचार्य जी को इस चीज़ को मानना चाहिए। आगे लिखा गया कि अतः आपसे निवेदन है कि मुझे विद्यालय शुल्क से पूर्ण मुक्त कर दें। सॉरी, यहाँ पे कर दो हो गया है, ठीक है, मुक्त कर दें जिससे मैं पढ़ सकूँ। अब देखिए, एक बच्चे का जो दिल की बात होती है उस चीज़ को मैंने यहाँ पर अंकित किया है कि अतः आपसे निवेदन है कि मुझे विद्यालय शुल्क से पूर्ण मुक्त कर दें जिससे मैं पढ़ सकूँ। अब पढ़ने की जिसमें उल्लास होगा, लालच होगा, वही इतना कुछ दिल की बात रखता है किसी के सामने, ठीक है। अपना भविष्य बना सकूँ। अभिभावक आपके अत्यंत आभारी रहेंगे, यानी अभिभावक का मतलब माता पिता जो भी दुर्जन भाई बहन हैं वो सभी प्रधानाचार्य जी के आभारी रहेंगे, ठीक है। आगे आगे जो आपको लिखना है उसमें लिख देना, नीचे की लाइन छोड़ के लिखना आपका आज्ञाकारी शिष्य। इसे हमने यहाँ पे सुमित लिखा, आप कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद से दिनांक, जिस दिनांक में आप लिख रहे हैं उस दिनांक को डाल दीजिएगा और नीचे कक्षा लिख दीजिएगा, ठीक है। तो मैं बताना चाहता हूँ कि अगर ये आपको पत्र लेखन का वीडियो काफ़ी बेहतर लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। इसलिए मैं पहले नहीं बताया हूँ ताकि आपको बुरा लगे कि भाई रोज़ रोज़ ये पहले ही वीडियो में बोल देते हैं, तो इसलिए मैं पहले आज ना बोल के लास्ट में बोल रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो एक बार मैं पुनः इस सभी को दिखा देना चाहता हूँ, आपको अच्छे से देख लीजिए बारीकी से एक एक लाइन को। और उसके बाद से इसके बाद हम नेक्स्ट पे चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे यानी औपचारिक पत्र बताने वाला हूँ, तो उस वीडियो को भी आप एक बेहतर से देखिएगा। और जो भी आपको डाउट लगे आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, या हमसे जुड़ने के लिए आपको एनी हाउ हमारा नंबर भी है, आप उस पर भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो हमारा कार्यरत जो वर्क है पढ़ाई से रिलेटेड, education से रिलेटेड, वो चल रहा है, चलता भी रहेगा। तो मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो हौसला बनाए रखिए, आपको आपका मंजिल ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।